रामगढ़ राज्य के एक गांव में चेतन नाम का एक कुम्हार रहता था। वह बहुत ही सुंदर मिट्टी के बर्तन बनाता था, लेकिन उसकी कला से गांव के बाकी कुम्हार बहुत जलते थे, इसलिए उसे गांव से मिट्टी भी नहीं लेने देते थे। घर की खराब हालत देखकर एक दिन चेतन की बहन समझाते हुए बोली, भैया, घर में खाना बनाने के लिए बिल्कुल भी अनाज नहीं। तुम्हारे बर्तन इतने सुंदर हैं, पड़ोसी गांव में विदेशी व्यापारी आते हैं, तुम जंगल पार पड़ोसी गांव में बर्तन क्यों नहीं बेचते? चेतन बोला, वृंदा देख, तू सच कहती है, मेरे बर्तन सुंदर हैं, लेकिन इन्हें खरीदने वाला कोई भी नहीं। अब से मैं जंगल में ही बर्तन बनाना अब से मैं जंगल में ही बर्तन बनाकर पड़ोसी गांव में बेचा करूंगा। रामगढ़ राज्य में राजकुमारी का स्वयंवर हो रहा था। दूर दूर से राजकुमार वहां आए थे। जादूगर मनोरंजन तरह तरह के जादू दिखा रहा था। महाराज ने कहा, वाह वाह, क्या बात है, हम बहुत खुश हैं। बोला मनोरंजन, तुम क्या चाहते हो? मनोरंजन बोला, रहने दे महाराज, जो इच्छा मैं रखता हूं आप नहीं दे पाएंगे। महाराज ने कहा, राज दरबार में खड़े हो तुम और राजा ने तुम्हें कुछ मांगने को कहा है, निसंकोच मांगो। मनोरंजन बोला, महाराज, मैं राजकुमारी से विवाह करना चाहता हूं। महाराज ने कहा, मूर्ख, तेरा इतना दुस्साहस। मनोरंजन बोला, क्षमा महाराज, लेकिन जो मेरी इच्छा थी मैंने आपसे जाहिर की। मनोरंजन की बात सुनते ही सभी स्वयंवर में आए हुए राजाओं ने अपनी तलवार खींच ली। महाराज ने कहा, मनोरंजन, तुम्हारी इतनी हिम्मत की तुम राजकुमारी से विवाह करने की बात सोचो, एक बार अपनी औकात तो देख लेते। तुम्हारी भलाई इसी में है कि आज के बाद कभी इस राज्य में नजर मत आना। मनोरंजन बोला, महाराज, आपने मेरे गुण को देखने के बदले मेरी गरीबी को देखा है। जब तक मैं अपने इस अपमान का बदला नहीं ले लेता तब तक मैं चैन से नहीं बैठूंगा। महाराज बोले, निकाल दो इसे धक्के मारकर। सैनिक मनोरंजन को धक्के देकर राज दरबार से बाहर कर देते हैं। ऐसा कहकर मनोरंजन वहां से गायब हो जाता है और फिर कभी किसी को नहीं दिखाई देता। दूसरी तरफ चेतन बड़ी मेहनत से जंगल में अपने खूबसूरत बर्तन बनाता और फिर उन्हें ले जाकर पड़ोसी गांव में बेचता था। धीरे धीरे घर की हालत ठीक होने लगी थी।
एक दिन जब वह बर्तन बना रहा था तो उसे एक राजकुमारी के चिल्लाने की आवाज आई, जिसके सामने खूंखार भूखा शेर खड़ा था। राजकुमारी बोली, बचाओ, मेरी मदद करो, नहीं तो ये शेर मुझे अपना आहार बना लेगा, मेरी मदद करो। चेतन बोला, हे भगवान, यह तो किसी देश की राजकुमारी लग रही है, मेरे पास तो कोई हथियार भी नहीं, ऐसे में मैं शेर का मुकाबला कैसे करूंगा? अब क्या करूं, भला मैं इसे कैसे बचाऊं? चेतन अपने बनाए हुए मिट्टी के बर्तनों को शेर की तरफ फेंकने लगा। शेर घबराकर राजकुमारी को छोड़कर भाग गया। राजकुमारी बोली, तुम कौन हो नौजवान? तुमने मेरे लिए अपनी मेहनत से बनाए हुए बर्तनों को तोड़ दिया और अपने प्राणों की भी तनिक परवाह नहीं की। चेतन बोला, प्रणाम राजकुमारी, मैं आपके राज्य का एक गरीब कुम्हार चेतन हूँ। राजकुमारी बोली, चेतन, तुमने मेरी जान बचाई है, तुम्हारा यह एहसान मैं कभी नहीं भूलूंगी। तुम सच में एक निडर और साहसी पुरुष हो। यह बोलकर राजकुमारी वहां से चली जाती है। धीरे धीरे समय बीतने लगा और चेतन पड़ोस के गांव में बर्तनों की एक छोटी सी दुकान खोल लेता है। एक दिन एक साधु गांव में आया। साधु बोला, चेतन, मैंने सुना है तुम बहुत दयालु हो, मुझे बहुत भूख लगी है, क्या तुम मुझे भोजन दे सकते हो? चेतन बोला, महाराज, मैं ठहरा गरीब आदमी, घर में चावल रखे हैं, उन्हें की खिचड़ी बनाई है, आप बुरा ना मानो तो मैं आपको खिचड़ी खिला सकता हूँ। खिचड़ी खाने के बाद साधु बोला, तेरा दिल एक राजा के समान बड़ा है, एक दिन तू इस देश का राजा बनेगा। चेतन बोला, यह आप क्या कह रहे हैं महाराज? मैं तो ऐसा सपना भी नहीं देख सकता, यह तो पूरी तरह से असंभव है। साधु बोला, बेटा, इस दुनिया में कुछ भी असंभव नहीं है। मैं तुझे आशीर्वाद देता हूं कि तेरा हर बर्तन जादुई होगा। चेतन ने सोचा, ऐसा भला कहाँ हो सकता है। वह चुपचाप बर्तन बनाने लगा। सभी जादुई बर्तन अपने आप उड़कर दुकान में सज गए। तभी वहां पर एक गंजा आदमी आया और बोला, अरे चेतन, तेरे बर्तन तो जादुई लगते हैं, जरा देखूं तो तेरे बर्तनों की गहराई कितनी है।
अपने हाथ से नाप कर देखता हूँ। अरे, मेरा पूरा हाथ इसमें चला गया। काश इतने लंबे मेरे बाल भी होते तो क्या बात थी। उसके ऐसे कहने की देर थी कि उसके सर पर लंबे बाल उग गए। चारों तरफ शोर मच गया। गांव में एक आदमी बोला, अरे चेतन के बनाए गए बर्तन जादुई हैं, उनमें हाथ डालकर जो भी मांगो वह मिल जाता है भैया। गंजा आदमी बोला, तुझे पता भी है मैं कौन हूँ? मैं महाराज का मंत्री हूँ। मैं तेरे जादुई बर्तनों के बारे में महाराज को बताऊंगा, वह तुझे बहुत बड़ा इनाम देंगे। मंत्री ने चेतन की जादुई मिट्टी के बर्तनों की बात महाराज को बताई तो वह भी अपनी किस्मत आजमाने चेतन के पास चले आए और बोले, अरे चेतन, सुना है तो जादुई बर्तन बनाता है। बहुत दिनों से मैं उड़ना चाहता हूँ, देखूं तेरा घड़ा मेरी क्या मदद कर सकता है। चेतन बोला, यह लीजिए महाराज, यही वो घड़ा है, आप जो चाहे मांग लीजिए। देखो, मैं पिछले चार वर्षों से आसमान में उड़ने की कोशिश कर रहा हूँ, क्या तुम मुझे हवा में उड़ा सकते हो? महाराज घड़े में अपना हाथ डालते हैं और उनके हाथ में एक जादुई टोपी आ जाती है। वह टोपी को लगा लेते हैं और अचानक उड़ने लगते हैं। वाह, कमाल हो गया, मैं तो सच में उड़ने लगा, महाराज बोले। सेनापति ने कहा, वाह चेतन, तेरा जादुई बर्तन तो कमाल है, जरा मुझे भी मांगने दे। मैं भविष्य में जाना चाहता हूँ, क्या मैं भविष्य में जा सकता हूँ? जादुई घड़े में हाथ रखते ही उनके हाथ में घड़ी आ जाती है। सेनापति घड़ी को बांध लेता है और जैसे ही घड़ी की सुइयों को घुमाता है वहां से वो गायब हो जाता है। सेनापति बोला, अरे यह तो कमाल हो गया। मंत्री बोले, सेनापति जी आखिर कहाँ चले गए? सेनापति ने कहा, मैं यहाँ हूँ। मैंने घड़ी की सुई को पाँच मिनट आगे बढ़ा दिया तो उसने मुझे यहाँ पहुँचा दिया। मुझे नीचे उतारो। महाराज बोले, अरे मुझे ऊपर से नीचे उतारो, मैं कब से हवा में उड़ रहा हूँ। मंत्री बोला, चेतन, मेरे बाल लंबे होते जा रहे हैं, ये देख कितने लंबे हो गए, सब मेरा मजाक उड़ा रहे हैं। महामंत्री ने कहा, महाराज, जादू के घड़े से मैंने जादुई माला मांगी। इस माला को पहनते ही मेरे अंदर बहुत ज़्यादा शक्ति आ जाती है। मैं पत्थरों को तोड़ सकता हूँ, पेड़ों को हिला सकता हूँ और अगर चाहूँ तो नदियों को भी सुखा सकता हूँ, पर मैं शांत नहीं बैठ सकता।
महाराज ने कहा, कुम्हार, जल्दी से जल्दी हमें इस जादू से बाहर निकालो, वरना पूरा देश बर्बाद हो जाएगा। चेतन बोला, महाराज, मुझे इस जादू का तोड़ नहीं आता, मैं आप लोगों को नीचे नहीं ला सकता, ना ही मैं सेनापति जी के समय को बदल सकता हूँ और ना ही मंत्री जी के बढ़ते हुए बालों को रोक सकता हूँ। महाराज ने कहा, मूर्ख कुम्हार, तुम्हारे जादुई घड़े के कारण हमारी यह दशा हुई है। अब अगर तुमने यह सब ठीक नहीं किया तो हम तुम्हारा वो हाल करेंगे कि तुम्हारी रूह कांप जाएगी। चेतन मन में बोला, अब मैं उस साधु को कहाँ ढूंढूं? मैंने कभी किसी का बुरा नहीं किया, मेरी मदद करो, मुझे जादुई बर्तन नहीं चाहिए। उदास कुमार सोचने लगा। चेतन बोला, अब राजा मेरा गला कटवा देगा और मेरी मदद भी कोई नहीं कर सकता, मेरी मौत तो निश्चित है। वृंदा के लिए कुछ बर्तन बनाकर रख देता हूँ, कम से कम कुछ दिनों तक तो वह अपना पेट भरेगी। कुछ समय बाद चेतन ने कहा, राजकुमारी, जादुई बर्तनों की वजह से मैं बहुत बड़ी मुसीबत में पड़ गया हूँ। महाराज अभी तक हवा में उड़ रहे हैं। मंत्री जी के बाल बढ़ते बढ़ते पूरे शहर में फैल गए। महामंत्री जी के पास इतनी ताकत आ गई है कि वह उठा उठा कर चट्टानों और पेड़ इधर उधर फेंक रहे हैं। पूरे शहर में उथल पुथल हो गई है। राजकुमारी बोली, चेतन, मैं तुम्हारी रक्षा कर सकती हूँ क्योंकि तुमने मेरी रक्षा की थी। उसके लिए मुझे क्या करना होगा? आप राज्य में भंडारा करवाइए जिसमें सभी साधु आएंगे और मुफ्त खाना खाएंगे। शायद वो साधु भी आ जाए जिन्होंने मुझे यह वरदान दिया था। राजकुमारी कुम्हार की मदद करने के लिए पूरे राज्य में भंडारा करवाती है। दूर दूर से साधु महात्मा आकर राज्य में मुफ्त खाना खाने लगते हैं, लेकिन वह साधु नहीं आता। यह देखकर चेतन जोर जोर से रोने लगता है। तभी वह साधु वहां प्रकट होते हैं। चेतन बोला, महाराज आप आ गए, अपना वरदान वापस ले लीजिए, मैं बहुत मुसीबत में पड़ गया हूँ। साधु बोला, ऐसा क्या हो गया है बेटा? चेतन ने कहा, पिछले दो दिनों से हमारे महाराज हवा में उड़ रहे हैं, मंत्री जी के बाल बड़े होते जा रहे हैं, ना जाने क्या क्या हो रहा है। साधु बोला, अपना आशीर्वाद मैं वापस तो ले सकता हूँ, लेकिन उसके लिए तुम्हें एक वादा करना होगा। चेतन बोला, कैसा वादा महाराज? आप जो कहेंगे मैं सब करने को राजी हूँ। साधु बोला, तो फिर चलो, मेरा आशीर्वाद याद है ना? आज तुम्हें राजा बनने का समय आ गया है। महाराज बोले, आ गए चेतन, बहुत खूब। अब चलो हमें जल्दी से पहले की तरह बना दो। हम तुम्हें राज्य का शाही कुम्हार घोषित करते हैं और तुम्हें सारी सुख सुविधाएं दी जाएंगी। बोलो, तुम और क्या चाहते हो? चेतन बोला, महाराज, सब कुछ पहले की तरह करने से पहले मैं आपसे एक वरदान मांगना चाहता हूँ। महाराज बोले, अब और देर नहीं करो, जल्दी बताओ तुम्हें क्या चाहिए। चेतन बोला, जान को बख्श दे तो बताओ महाराज, मुझे राजकुमारी से विवाह करना है। महाराज बोले, तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुम राजकुमारी से विवाह करने की बात सोचो। अगर आज मैं हवा में यहाँ उड़ने को मजबूर ना होता तो तुम्हारा सर कलम करवा देता। अरे कोई उतारा मुझे हवा से। राजकुमारी बोली, पिताजी, यह वही है जिसने जंगल में मेरी जान बचाई थी। अब तो मेरी जान इसकी अमानत है। महाराज बोले, ऐसा है तो हम इस शादी के लिए तैयार हैं। सुनो, अभी राजकुमारी की चेतन से शादी की तैयारी शुरू की जाए। साधु रूप बदलते हुए बोले, महाराज देखा, अब आपके पास कोई चारा नहीं है। आपको राजकुमारी का विवाह साधारण कुम्हार चेतन से ही करना होगा। मेरी प्रतिज्ञा पूरी हुई। महाराज बोले, तुम तुम यहाँ कैसे आ गए? तो इसके पीछे तुम्हारी चाल थी। जो भी हो, पहले हमें अपनी वास्तविक अवस्था में लेकर आओ। तभी मनोरंजन कुछ मंत्र पढ़ता है और राजा सहित सेनापति और मंत्री पहले जैसे हो जाते हैं। मनोरंजन बोला, बिल्कुल सही कहा महाराज। गुस्से में मैंने शेर का रूप लिया और सोचा राजकुमारी को खत्म कर दूं, लेकिन जब चेतन को राजकुमारी को बचाते हुए देखा तो मुझे लगा बदला लेने का यह सबसे अच्छा मौका है। महाराज बोले, मुझे अपनी गलती का पछतावा है। मेरी बेटी में ही मेरी खुशी है और मेरा दामाद एक कुशल राजा। चेतन बोला, लेकिन साधु बाबा कहाँ हैं? मनोरंजन रूप बदलते हुए बोला, तुम बहुत भोले हो। राजकुमारी के साथ खुशी खुशी रहना और कभी किसी के साथ अन्याय नहीं करना। मेरी प्रतिज्ञा पूरी हो गई, इसलिए मैं यहाँ से जा रहा हूँ। चेतन और राजकुमारी खुशी खुशी शाही महल में रहने चले जाते हैं और चेतन शाही कुम्हार बनकर वैभवशाली जीवन बिताने लगता है।
दोस्तों, आपको यह कथा कैसी लगी? अपने विचार और सुझाव कमेंट में जरूर दें। हमारी कथाओं को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, हमारी कथाओं को शेयर जरूर करें जिससे लोगों को अच्छा ज्ञान प्राप्त हो। जय श्री राम भक्तों।